Blouse के आर्महोल की जब हम Cutting करते हैं तो उसका जो शेप है सामने का वो सही जगह में हम बैठा नहीं पाते। उसकी वजह से क्या होता है, सामने के साइड में रिंकल्स, झोल या फिर ज़्यादा हम Cutting कर लेते हैं राउंड शेप का तो उसमें खिंचाव आता है। तो वो क्यों आता है आज अपने इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गणेश देवांगन और मेरे YouTube channel Rani tailor and designer में आप लोगों का स्वागत करता हूं। क्या होता है कि सामने पार्ट का जब हम गहराई Cutting करते हैं आर्महोल का, तो उसका सही जगह में हम उसका शेप नहीं दे पाते, उसकी वजह से ब्लाउज के आर्महोल में झोल आता है। तो इस वीडियो में कंप्लीटली आपको मैं Armhole Cutting करने के कुछ खास टिप्स बताऊंगा, जिससे कि सामने पार्ट में गहराई कैसे Cutting करना है उसका सॉल्यूशन आपका हो जाएगा। आप लोग वीडियो को कंटिन्यू और पूरा जरूर देखें। चैनल में अगर नए हैं आप लोग तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे कि ऐसी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। ब्लाउज में सामने की जो फिटिंग है, यानी कि जो इस साइड का जो फिटिंग होता है, उसका सारा खेल आर्महोल की गहराई में रहता है। उसका सही शेप हमको किस प्रकार से लेना है वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को अब लेट ना करते हुए अपने मेन वीडियो में आते हैं। देखिए इसके आर्महोल का आप शेप देखिए, इसका कितना राउंड शेप परफेक्ट आया हुआ है। तो उससे क्या होता है, यहाँ पर कोई भी रिंकल्स चुन्नट नहीं आता और ना ही ये सामने के पार्ट में यहाँ पर खिंचाव आता है। क्या होता है, जब हम इसका सही शेप यहाँ पर बैठा नहीं पाते हैं, सामने पार्ट का जो राउंड शेप होता है उसको सही पर जगह में हम बैठा नहीं पाते हैं, इसकी वजह से यहाँ पर झोल आता है। हम उसका जो राउंड शेप है उसको हम गलत जगह में बैठाते हैं, उसकी वजह से झोल आता है और ज़्यादा राउंड Cutting करने की वजह से इस जगह में हमारा खिंचाव आता है। पहनने के बाद ब्लाउज यहाँ पर से खिंचाव आता है। तो मैं अभी आप लोगों को क्या गलती हमको नहीं करना है पहले वो बताऊंगा, उसके बाद हमें कैसे Cutting करना है आर्महोल को वो बताऊंगा। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी वजह से आप वीडियो को पूरा जरूर देखें, तभी आपको समझ में आएगा। इसके लिए मैंने एक अलग से कपड़ा ले लिया है। सबसे पहले तो मैं इसको सीधी लकीर खींच लेता हूं क्योंकि कपड़ा हमारा सीधा नहीं होता। देखिए मैं अभी आपको सपोजिंग अड़तीस साइज के ब्लाउज में आप लोगों को बताऊंगा कि हम आर्महोल की गलती एक्चुअल में करते कहां पर है। तो ब्लाउज की लंबाई मैं इसमें चौदह इंच ले रहा हूं, यानी कि एक इंच बढ़ा के इसको ड्रा कर रहा हूं पंद्रह इंच में। सीधा हम खींच लेंगे। यहाँ पर शोल्डर मैं ले लेता हूँ इसका साढ़े दस इंच, साढ़े दस इंच का हाफ होगा सवा पाँच इंच, क्योंकि डीप गले के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ आप लोगों को दोस्तों मैं। ये हमारा अब मैं अड़तीस इंच सीना में आर्महोल इसका ले रहा हूँ मैं छः इंच, ध्यान रखेंगे छः इंच, छः इंच में इस साइड भी निशान लगा लेते हैं और इसको भी मैं सीधा खींच लूँगा। अड़तीस इंच सीना का एक चौथाई होगा साढ़े नौ इंच, डेढ़ इंच में इसमें मार्जिन। और कमर इसका ले रहा हूँ तीस इंच, तीस इंच का एक चौथाई होगा साढ़े सात इंच, एक इंच पीछे पार्ट में जो डाट पड़ता है उसके लिए, और डेढ़ इंच इसको मैं सीधा खींच लेता हूँ।
एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो मार्जिन है हमको सीना और कमर में इक्वल लेना है, ध्यान रखेंगे। इतना तो सभी कर लेते हैं। अब देखिए कुछ लोग, जैसे मैं तिरछी लकीर यहाँ अंदर की ओर खींचता हूँ और मैं सामने की पार्ट की जो गहराई है वो एक इंच में ड्रा करता हूँ, है ना। कुछ लोग क्या करते हैं, इसी को यहाँ पर से ये यहाँ से यहाँ इसको हाफ नाप लेते हैं। ये जैसे चार इंच आ रहा है इस जगह से इस जगह, तो इसको हाफ कर लेते हैं दो इंच। अब इधर भी दो इंच, ये दो इंच, इसी में ही यहाँ पर से ऐसा गहराई को बैठा लेते हैं, ये ऐसे। तो क्या होता है, यहाँ पर से गहराई बहुत ज़्यादा हो जाता है। देखिए मैंने एक इंच में निशान लगाया था यहाँ पर, ये देखिए ये आ रहा है यहाँ पर करीब करीब हाफ इंच से थोड़ा ज़्यादा। अब देखिए यहाँ पर से क्या होता है, हम जब यहाँ पर इसकी गहराई अंदर की ओर ले लेते हैं तो ब्लाउज के सामने के पार्ट यहाँ पर हमारा खिंचाव आता है और फिर भी यहाँ पर हमारे रिंकल्स आते ही हैं। इस जगह में रिंकल्स आता है, कभी भी यहाँ पर रिंकल नहीं आता सामने पार्ट में, रिंकल आता है हमारा यहाँ पर इस जगह में। इस बात को आप केयर कर लीजिए। कभी भी जो रिंकल्स आएगा वो आर्महोल के निचले हिस्से में आता है, आर्महोल के सेंटर में कभी भी कोई रिंकल्स नहीं आता। यहाँ पर क्या होता है, प्रॉब्लम एक ही आती है कि यहाँ पर से ब्लाउज पहनने के बाद खिंचाव आता है, यानी कि खिंचता है। अब पीछे पार्ट की गहराई देखो, ये ऐसा कर लेते हैं ये, तो क्या होता है, ये वाला जो पार्ट है ये ब्लाउज पहनने के बाद बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल लगता है। सामने के पार्ट में हाथ को इधर उधर करने से ये वाला जो पोर्शन है हमारा खिंचाता है, इसकी वजह से यहाँ पर हमारे झोल आता है। ये इस पार्ट में ऐसे लंबे लंबे रिंकल्स आते हैं या फिर यहाँ पर थोड़ा सा फुग्गा बन जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपके खिंचाव तो बना ही रहेगा। तो देखिए ये गलती आपको कभी नहीं करनी है। आर्महोल का जो सही शेप है हमको यहाँ नहीं बैठाना है आर्महोल का शेप, हमको इस जगह में बैठाना है आर्महोल का शेप। ध्यान रखेंगे इस जगह में, ये इस जगह में। अब हाफ करने के बाद ये जगह में गहराई आती ही नहीं है, गहराई आ रही है यहाँ पर, तो यहाँ पर हमारे खिंचाव आता है और इस पार्ट में जो रिंकल्स बना है वो बना ही रहता है। तो हमको ये गलती नहीं करनी है। तो मैं आपको अब बताता हूँ कि हमको सही जो शेप है आर्महोल का वो हमको किस प्रकार लेना है। तो देखिए उसके लिए भी मैं एक अलग से देखिए कपड़ा ले लिया है, इसे भी हम सीधा खींच लेते हैं। ब्लाउज की लंबाई जैसे मैंने चौदह इंच में लिया था तो पंद्रह इंच में ड्रा किया था, तो उसको भी पंद्रह इंच में ड्रा कर लेता हूँ। देखिए आप वीडियो को कंटिन्यू देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि गलती एक्चुअल में हम कहाँ पर होती है हमारी, जिसकी वजह से सामने पार्ट में रिंकल्स आता है। शोल्डर मैं ले रहा हूँ सवा पाँच इंच, आर्महोल लूँगा इसका मैं छः इंच, सीना अड़तीस इंच और तीस इंच कमर है, उसी के अकॉर्डिंग मैं ड्रा कर रहा हूँ।
अब देखिए सामने के पार्ट में हमको यहाँ पर तिरछी लकीर खींच लेनी है। सबसे अच्छा तरीका है आर्महोल का सामने पार्ट की सही शेप लेने का। आप जहां पर सीना का हमने निशान लगाया है उससे एक इंच को पहले हमको एक निशान लगा लेना है, ये ऐसे। उसके बाद हमको मेजरमेंट करना है एक इंच जहां हमने निशान लगाया वहां से यहां तक, ये इस कॉर्नर तक, तिरछी लकीर तक नहीं, इस लकीर में। तो देखिए आ रहा है हमारा सवा तीन इंच आके मिला है, कौन सा अंदर वाली लकीर वाला नहीं, इस यहाँ पर इस इस कॉर्नर में। तो देखिए ये आ रहा है हमारा सवा तीन इंच। आपको कुछ नहीं, सवा तीन इंच में इस साइड में भी निशान लगा लेना है, ये ऐसे। ये पार्ट और ये पार्ट दोनों बराबर होना चाहिए, ध्यान रखने इस चीज को। उसके बाद आप एक इंच में ऐसा निशान लगा लीजिए। अंदर वाली लाइन से हमको जहां पर एक इंच में हमने निशान लगाया है यहां पर लाके मिला लीजिए। उसके बाद इसको जहां पर हमने एक इंच में इस साइड लगाया निशान वहां पर लाके मिला लीजिए। ये देखिए इसका जो शेप आया है यहां पर से अब हमारे खिंचाव नहीं आएगा और इस साइड में भी रिंकल्स नहीं आएंगे, बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। अब देखिए ये सामने पार्ट हो गया, बैक पार्ट के लिए डेढ़ इंच में ये, और हमको अब इसको ऊपर से ऐसे लाके यहां पर मिलाना है इस लाइन में। तो देखिए कैसे मिला रहा हूं, ये देखिए यहां पर लाके मिलाया मैंने, जहां पर साढ़े नौ इंच में निशान लगाया था वहां पर। अब देखिए इसका शेप देखिए कैसा आया हुआ है, यहां पर इसकी गहराई आके बिल्कुल बैठ जाएगी। पहले क्या गहराई हमारी यहां पर आके बैठ रही थी, इसकी वजह से यहां पर रिंकल्स आ रहे थे। अब मैं आपको इसको Cutting करके और हमने जो पहले पार्ट को ड्रा किया था उसको रख के इसमें दिखाऊंगा मैं कि दोनों में कितना फर्क है। तो चलिए मैं इसको Cutting कर लेता हूं। तो देखिए हमने Cutting कर लिया है। अब मैं जो पहले हमने जो Cutting किया था उसको इसको रख के ऊपर दिखाता हूँ। तो देखिए इसका गहराई कहाँ जा रहा है और उसकी गहराई कहाँ जा रही है, यही फर्क होता है। क्या होता है, यहाँ पर जो है हमारा सही शेप नहीं बनने की वजह से, शेप हमारा सही शेप यहाँ से बनना चाहिए, तब हमारा आर्महोल का एक सही फिटिंग आएगी। तो देखिए ये तो हमने आर्महोल का एक प्रॉपर शेप हमने तैयार कर लिया है, लेकिन फिर भी इसमें क्या होता है, रिंकल्स आते ही हैं। तो उसमें क्या है और हमको करना है, तो ध्यान रखेंगे हम जब आस्तीन की Cutting करेंगे, ध्यान रखेंगे आस्तीन की Cutting, तो ये वाला जो पार्ट है अंदर वाला पार्ट, इसकी गहराई और आस्तीन की गहराई आके आपस में मिलनी चाहिए। तो चलिए उसको भी मैं दिखाता हूँ। यही गलती हम लोग करते हैं, हम प्रॉपर तरीके से समझ नहीं पाते। मैंने इससे पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, उसको आपने देखा होगा तो मैं पहले बता चुका हूँ चीज़ों को। उसके बाद भी अधिकतर सब्सक्राइबर मुझसे यही पूछते हैं कि हमारा सामने का जो पार्ट है वो सही प्रॉपर नहीं बैठ पा रहा है। तो देखिए आस्तीन की लंबाई मैं ले रहा हूँ छः इंच, साढ़े तीन इंच में इसका ड्रा कर रहा हूँ। आस्तीन का भी मैंने अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है सेपरेट। आर्महोल जैसे सात इंच है इसका, डेढ़ इंच इसमें मार्जिन। हमको मार्जिन सभी चीज़ों में इक्वल लेना है, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। आस्तीन की गोलाई छः इंच और डेढ़ इंच मार्जिन। अब इसे मैं सबको बॉक्स बना लेता हूँ। ये पहले तो यहाँ पर, इधर भी ऐसा बॉक्स सीधा और इधर भी सीधा, ये। अब यहाँ पर भी सात इंच में निशान लाएंगे, इसका हाफ ले लेंगे। अब इस बॉक्स का हाफ लेंगे, सात इंच का हाफ होगा साढ़े तीन इंच, यहाँ पर भी साढ़े तीन इंच। अब इसका भी हाफ ले लेना है, साढ़े तीन इंच का हाफ होगा पौने दो इंच। यहाँ से ऐसा एक तिरछी लकीर खींच लीजिए। अब देखिए इसमें क्या करना है। मैं इसको फ्रेंच कर्व से बता रहा हूँ क्योंकि फ्रेंच कर्व से एक प्रॉपर सही शेप हमारा बनता है आस्तीन का। यहाँ पर से लाके हमको यहाँ मिलाना है, ध्यान रखेंगे, यहाँ पर से यहाँ पर लाके मिलाना है, ये देखिए ऐसा। अब उसके बाद फ्रेंच कर्व को हमको उल्टा कर लेना है और इस साइड दोस्तों ध्यान रखेंगे करीब करीब ये एक इंच हमारा इस साइड स्लोपिंग होना चाहिए, ये वाला हिस्सा एक इंच, क्योंकि हमने यहाँ पर देखिए एक इंच यहाँ पर छोड़ा है, उसके बाद हमने सामने पार्ट की गहराई लिया है, तो यहाँ पर एक इंच हमको ऐसा स्लोप छोड़ देना है, सीधा लेना है, यानी कि इस साइड में ये ला के यहाँ नहीं मिलाना है, इससे करीब करीब एक इंच पहले हमको इसका राउंड शेप का यहाँ पर ला के मिलाना है। ये सामने पार्ट हो गया। अब यहाँ पर से दो इंच, देखिए ये जो ले रहा हूं मैं दो इंच, ये हर साइज के आस्तीन में हमको लेना है। अब यहाँ पर से हमको ला के यहाँ पर मिला लेना है, इसको ऐसा उल्टा कर लीजिए और यहाँ पर देखिए इसको ला के हमको लास्ट में मिलाना है, जहां पर हमने सात इंच का निशान लगाया था, क्योंकि हमने बैक पार्ट में भी इसको लास्ट में लाके मिलाया है। ध्यान रखेंगे, जैसा मैंने सामने आर्महोल की Cutting कर रहा हूं उसी प्रकार से मैं इसमें आस्तीन की Cutting कर रहा हूं। यही हमको दोनों में सिमिलरिटी रखनी है। जब तक हम दोनों को सेम तरीके से Cutting नहीं करेंगे हमारे सामने का जो प्रॉब्लम है उसका सलूशन नहीं होने वाला। अब इसको मैं Cutting करता हूं, उसके बाद रख के दिखाता हूं आप लोगों को कि दोनों में क्या समानता है। पहले तो दिखाऊंगा इसका शेप, देखिए कितना बेहतरीन आया हुआ शेप इसका। अब देखिए सामने पार्ट का ये हमारा आर्महोल, ये देखिए और ये देखिए, ये बिल्कुल ये आके इक्वल इसमें मिला है, ये देख लीजिए बिल्कुल। यहां पर हमने देखिए इस साइड में जहां पर हमने साढ़े नौ का निशान लगाया था ये वहां पर, और एक इंच में देखिए ये ये बिल्कुल आके आपस में मिल गया, तो ये यहाँ पर एक बराबर जा रहा है। यहाँ पर अगर जब तक ये आस्तीन और सामने पार्ट का आर्म होल का शेप, सामने पार्ट का हमारा आस्तीन का शेप और आर्म होल के सामने पार्ट का शेप, जब तक ये दोनों आपस में मिलेगा नहीं, आपका यहाँ का जो प्रॉब्लम है वो कभी सॉल्व नहीं होगा, ध्यान रखेंगे। अब देखिए मैं इसके आर्म होल को नाप भी लेता हूँ। तो देखिए ये ये इसका सेंटर है। हम यहाँ पर ऊपर में पौन इंच करीब करीब शोल्डर को दबाते हैं, क्योंकि मार्जिन हमारी लंबाई में एक इंच ही रहती है, तो क्वार्टर इंच इस साइड लगता है, पलटता है, और पौन इंच इस साइड, तो एक इंच हमारा लंबाई में एडजस्ट होता है। तो देखिए मैंने अपने इस वीडियो में पूरी डिटेल से आप लोगों को बताया है कि हमको आस्तीन का जो शेप है और सामने पार्ट के आर्म होल का शेप जब तक आके आपस में नहीं मिलेगा, यहाँ पर झोल आपका बना ही रहेगा। आप अब जैसे कि मैंने ये इसको Cutting किया था, अब इसमें देखता हूँ तो इसमें बिल्कुल इसका शेप नहीं बैठा है। देखिए ये यहाँ पर ऊपर आ गया है, तो क्या होगा, यहाँ पर से खिंचाव आएगा और यहाँ पर जो रिंकल जो बनना है वो बन के ही रहेगा आपका। आप कितना भी इसको शेप बैठा लिए, कितने भी अच्छे तरीके से स्टिच करिए, फिर भी आपका यहाँ पर रिंकल्स बना ही हुआ रहेगा, जब तक कि हम यहाँ पर सामने पार्ट का और आस्तीन के सामने पार्ट का शेप को आपस में, देखिए ये कैसा शेप मिल रहा है, देखिए नहीं मिलेगा, हमारे प्रॉब्लम ज्यों का त्यों रहेगा। ये इंपॉर्टेंट टिप है आर्म होल की Cutting करने का। तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो देखकर आप समझ गए होंगे कि आर्म होल का सही शेप हमको कहाँ पर बैठाना है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अपने किसी ऐसी जानकारी भरे वीडियो में। जब तक के लिए take care, thank you for watching, जय हिंद।